गुरु का दर्जा हमारे समाज में भगवान से भी ऊपर दिया गया है। वो गुरु ही होते हैं जो हमें भगवान के बारे में बताते हैं, हमारे भलाई का बताते हैं। लेकिन जब वही गुरु अपनी मर्यादाएं भूल जाए तो क्या किया जाए। दरअसल एक शिक्षक ने पाँच साल की मासूम सी बच्ची का हाथ तोड़ के रख दिया। जरा सोचिए उस छोटी सी मासूम बच्ची का क्या कसूर होगा जिसकी वजह से उस टीचर को बच्ची पर दया भी नहीं आया। बच्ची का कसूर बस यह था कि वह पैरट की स्पेलिंग नहीं बता पाई। इस मामले के खुलासे के बाद उस टीचर के साथ क्या कुछ होता है वह सब आपको इस वीडियो में बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। अब नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। आए दिन ऐसे मामले देखने और सुनने को मिलते हैं जिस पर यकीन करना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन इस बार भी एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। दरअसल एक पाँच साल की बच्ची ट्यूशन पढ़ने के लिए अपने घर के बगल में ही जाती, हमेशा की तरह वह बच्ची जाती है ट्यूशन पढ़ने के लिए, लेकिन टीचर उससे पैरेट की स्पेलिंग पूछती है और वह बच्ची पैरेट की स्पेलिंग नहीं बता पाती है, जिसके कारण उसके ट्यूशन टीचर को गुस्सा इस कदर बढ़ जाता है कि उस बच्ची का हाथ जोर से मरोड़ कर उसका हाथ तोड़ देती है, जिसके बाद यह मामला पुलिस तक जा पहुंचा। दरअसल यह पूरा मामला मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से है, जहां अंग्रेजी शब्द पैरेट की स्पेलिंग नहीं बताने पर 22 साल के ट्यूशन टीचर ने 5 साल की बच्ची का हाथ मोड़कर तोड़ दी, जिसके बाद लड़की के माता-पिता ने थाने में जाकर केस दर्ज करवाया। फिर उस टीचर को पुलिस अधिकारियों ने गिरफ्तार भी कर लिया। जब हबीबगंज पुलिस थाना प्रभारी मनीष राज सिंह से बातचीत किया गया तो उन्होंने बताया कि हबीबगंज इलाके में प्रयाग विश्वकर्मा नाम के ट्यूशन टीचर ने मंगलवार को पेरेंट शब्द की स्पेलिंग नहीं बताने पर अपनी ही स्टूडेंट के हाथ को बुरी तरह तरीके से मरोड़ दिया, जिसके कारण उसका हाथ ही टूट गया। इतना ही नहीं, ट्यूशन टीचर ने बच्ची के साथ गलत व्यवहार किया और उसे खूब मारा पीटा भी। आपको बताते चले कि बच्ची के दाहिने हाथ की हड्डी टूट गई। इस पर सरकारी संगठन चाइल्ड लाइन के संचालक अर्चना साहनी इस मामले पर सामने आती है और बताती है कि बच्ची गंभीर रूप से घायल हुई है, जिसके बाद बच्ची को अस्पताल में भर्ती कराया गया। फिलहाल अभी बच्ची थोड़ी ठीक है। वहीं जब इस पूरे मामले को लेकर थाना प्रभारी मनीष राज सिंह भदौरिया से बातचीत किया गया तो उन्होंने बताया कि धाराओं के तहत ट्यूशन टीचर को सजा दिया जाएगा। बाकी परिवार वालों की शिकायत पर ट्यूशन टीचर को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। उन्होंने यह भी बताया कि बच्ची के माता-पिता चाहते थे कि उनकी बच्ची आगे चलकर खूब अच्छे से पढ़ाई करे, किसी बड़े स्कूल में उसका एडमिशन हो, जिसके चलते पास ही के एक ट्यूशन टीचर के पास अपनी बच्ची का एडमिशन करवा दिए थे। वह डेली शाम को ट्यूशन पढ़ने जाती थी, लेकिन उस दिन ट्यूशन टीचर ने उसके साथ बहुत गलत किया। बच्ची पैरेट का स्पेलिंग नहीं बताई, जिसके कारण टीचर इस कदर गुस्सा गए कि बच्ची को मारने पीटने लगते हैं, उसके हाथ को इस कदर मरोड़ देते हैं जिसकी वजह से उसका हाथ टूट जाता है। जब इस छोटी सी बच्ची के साथ यह हालत हुआ है तो सोचिए पेरेंट्स अपने बच्चों को किसी भी ट्यूशन टीचर के पास कैसे भेज देंगे। बाकी इस पूरे मामले को लेकर आप क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में बताएं।
इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहिए Janta Junction. वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर आप यह वीडियो हमारे Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।